विस्थापन अभिक्रियाएं, displacement reaction. विस्थापन अभिक्रियाएं ऐसी अभिक्रियाएं हैं जिनमें एक तत्व किसी दूसरे तत्व को उसके यौगिक के विलयन में से हटा देगा या विस्थापित कर देगा। These reactions are those reactions in which one element takes place of another element in a compound are called as, you can say, displacement reactions. इसमें जो ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट होगा वो क्या करेगा कि कम रिएक्टिव एलिमेंट को उसके यौगिक से डिस्प्लेस कर देगा। देखिए यहां हमने ये कॉपर सल्फेट, अ, लिया हुआ है और दो लोहे की कील ली है। अब हम कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन तैयार कर लेंगे, विलयन तैयार कर लेंगे, जैसा कि हमने यहाँ परखनली में तैयार कर लिया है। और परखनली में तैयार इस कॉपर सल्फेट के विलयन में हम इन लोहे के कीलों में से एक कील को इस विलयन के अंदर डुबोएंगे। आप डुबो दीजिए एक कील को। और उसके पहले आपको क्या करना है, करेक्ट आपने सही बताया, वो हम कर चुके हैं, बट फिर भी आप बता दीजिए कि लोहे के कीलों को हमें रेजमाल से साफ भी करना है। तो इस रिएक्शन में क्या होगा कि जो आयरन की कील को जैसे ही आप कॉपर सल्फेट के विलयन में डीप करेंगे तो आयरन अर्थात लोहा जो है वह दूसरे तत्व जो कॉपर सल्फेट के अंदर कॉपर है उसको उसके यौगिक सी यू एस ओ फोर में से, आ, डिस्प्लेस या विस्थापित कर देगा या हटा देगा। यही विस्थापन अभिक्रिया, अभिक्रिया होगी। हाँ, आप इसको डीप कर दीजिए, बिल्कुल ठीक है, ये आपने इसके अंदर डीप कर दिया है और एक कील आपने यहां बाहर रख लिए ताकि बाद में आप उसमें तुलना कर सकें। तो यहां होना यह चाहिए कि ये जो लोहा है ये तांबे की अपेक्षा अधिक क्रियाशील तत्व है और इसलिए लोहा तांबे को उसके यौगिक से विस्थापित कर दे, ये होना चाहिए। देखिए अगर हम, अ, यहां रिएक्शन को देखें तो Fe plus C U S O four, F E S O four plus C U, ये विस्थापन अभिक्रिया होना चाहिए। तो हमें यहाँ आधा घंटा लगभग इंतजार करना होगा और उसके बाद में हमारे प्रेक्षण हमको लेना है। हमारे प्रेक्षण में हमें एक बात का ध्यान रखना है कि प्रेक्षण लेते समय एक तो हमें देखना है कि क्या लोहे की कील का रंग बदला है, और दूसरा हमें देखना है कि क्या कॉपर सल्फेट का जो विलयन था उसके रंग में कोई बदलाव आया है क्या। तो चलिए हम आधे घंटे बाद ये प्रेक्षण नोट करेंगे।
चलिए आधा घंटा हो चुका है, देखते हैं। इस लोहे की अर्थात आयरन की कील को कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन में से निकालिए। ये देखिए, लोहे की कील को देखिए, ये पहले जो लोहे की कील थी वो कैसी थी? ऐसी थी। और अब आप इस लोहे की कील को ध्यान से देखिए, इस पर कॉपर मेटल की रेड ब्राउन लेयर आ गई। चलिए अब आप कॉपर सल्फेट का जो हमारा जलीय विलयन था, जो डीप ब्लू कलर का जलीय विलयन था, उसको दिखा दीजिए, जो हमने शुरू में लिया था। अब आपने जो लोहे की कील निकाली है वो वाला विलयन भी दिखा दीजिए। अब देखिए इस विलयन को ध्यान से देखिए आप, ये कील निकालने के बाद इस विलयन का कलर देखिए, ये फेड हो गया है, या यो कहें कि ये लाइट ग्रीन हो गया है। देखिए ये हुआ है फेरस सल्फेट अर्थात आयरन सल्फेट के बनने के कारण। इस प्रकार इस विस्थापन अभिक्रिया में क्या हुआ, लोहे ने दूसरे तत्व कॉपर को उसके जलीय विलयन कॉपर सल्फेट में से विस्थापित कर दिया।